Good afternoon, welcome back to my YouTube channel. Students, आज मैं जो टॉपिक लेके आई हूँ वो आप लोगों के agriculture के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और थ्योरी पोर्शन को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप लोग कोई भी क्रॉप ग्रो करते हैं सॉइल में, फील्ड पे या लैंड पे, तो फिर जो है सीड्स ग्रोइंग से लेकर के नहीं, फील्ड प्रिपरेशन से लेकर के हार्वेस्टिंग तक बहुत सारे ऐसे tools and equipments होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं, जिनके बिना हम लोग जो है फार्मिंग कर ही नहीं सकते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो हम लोग का है tools and equipments used in horticulture और agriculture. तो स्टार्ट करते हैं। स्लाइड है, इसमें देखिए दो पिक्चर दिए हुए हैं, एक पिक ऐस है, दूसरा कुदाली है, जिसको हिंदी में कुदाल भी कहते हैं। कुदाल का क्या यूज़ होता है? कुदाल से हम लोग जो है ईज़िली सॉइल को और जो है खोदते हैं या फिर फोड़ते हैं, खोदा जाता है। और पिक एशल क्या होता है, इसका दो साइड होता है, एक जो है पॉइंटेड साइड होता है, लाइक ये मैं आप लोग साइड जो होता है ये पॉइंटेड साइड होता है, ये सॉइल में जो है अंदर डिग करने के लिए होता है। और ये होता है, ये भी जो है कुदाली की तरह होता है, तो इससे जो है सॉइल को ईज़िली वो, वो फिर बहुत जो स्टोनी सॉइल होते हैं, जो उसमें ज़्यादा कुछ कंकड़ वंकड़ होते हैं या हार्ड सॉइल होते हैं, उसको तोड़ने के काम आता है ये। ओके, कुदाली ये हो गया, ये देख लीजिए। ये तो आप लोग agriculture के स्टूडेंट होंगे अगर, तो प्रैक्टिकल क्लासेस में ये सारी चीज़ें आप देखे ही होंगे। सेकेंड स्लाइड में जो है प्रोंग्ड हो है और दूसरा, दूसरा जो है वो फोर्क है। फॉर्क क्या होता है, जैसे कि आप लोग जब मैगी बनाते हैं या फिर चाउमीन बनाते हैं तो उसको फॉर्क की तरह, फॉर्क जो स्पून में आती है, एक तो सिंपल स्पून होता है, एक होता है फॉर्क होता है, जिस जो स्पेशली चाउमीन और मैगी खाने के लिए बनी होती है। वैसे ही यहाँ फील्ड पे जो है ये फॉर्क का काम क्या होता है, सॉइल वगैरह में जो है जितने भी लीव्स हो गए हैं या फिर छोटे छोटे ग्रासेस वगैरह होते हैं, उनको हटाने के लिए ये फॉर्क का यूज़ करते हैं। और ये वैसे ही जो है प्रोंग्ड हो होता है। प्रोंग्ड हो से क्या करते हैं, होइंग करने के काम आता है, डिगिंग करने, डिगिंग करने के लिए काम आता है, फंसा करके सॉइल हो गया या ग्रासेस हो गया उनको निकालने के काम आता है प्रोंग्ड हो। आप लोग अच्छे से इसको देख लीजिए, प्रोंग्ड हो और जो है फॉर्क को, ये सब वो होइंग, डिगिंग इन सब में यूज़ किया जाता है। ये भी डिगिंग वगैरह में यूज़ किया जाता है। थर्ड स्लाइड में क्या है, spray furrow opener. Furrow opener क्या है, नेम से ही मेंशन है, फरो को ओपन, ओपन करने वाला ये फरो ओपनर कहलाता है। इससे जो है फरो छोटे-छोटे जो होते हैं, लाइक नर्सरी में छोटी छोटी नालियाँ बनी होती हैं तो उनमें कोई गंदगी वगैरह चली जाए या फिर कुछ भी तो उसको ओपन करने के लिए फरो ओपनर का यूज़ किया जाता है। और ये स्प्रेड हो गया, स्प्रेड तो आप लोग देखे ही होंगे। ये बड़ी स्प्रेड है, इसको क्या करते हैं, जैसे कि कहीं सॉइल रखा हुआ है या फिर कंपोस्ट वगैरह रखा हुआ है, वहाँ से उठा करके सॉइल फील्ड में डालने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। और हम लोग नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, इसमें क्या है, इसमें क्रो बार है और सोवेल है। ये भी थोड़ा यही सब स्प्रेड की तरह है और फर्रो ओपनर की तरह है। ये सब सॉइल को वन प्लेस से अनदर प्लेस ले जाने के लिए काम ही आता है। ये भी जैसे कि हार्ड सॉइल वगैरह हो गया, उसको जो है डिग अप करने के काम आता है। ये कल्टीवेटर हो गया। स्टूडेंट आप लोग जो है इतना तो जानते होंगे कि जो है जब लार्ज स्केल पे कोई भी सीड ग्रो किया जाता है या फिर क्रॉप ग्रो की जाती है तो वहाँ पे पहले फील्ड प्रिपरेशन में कल्टीवेटर या फिर डिस्क हैरो हो गया, प्लाउइंग के लिए, डिगिंग के लिए वहाँ यूज़ किया जाता है। छोटे फील्ड पे तो आप जो है ये सारी मटेरियल जितने भी Equipment हो गए हैं, कुदाली और फॉर्क, इन सब का यूज़ करके आप छोटी सी फील्ड को तुम जो है बना सकते हैं। बट जहाँ पे हेक्टेयर पर हेक्टेयर्स में जो है क्रॉप ग्रो की जाती है, वहाँ पे सॉइल प्रिपरेशन के लिए कल्टीवेटर हो गया, डिस्क हैरो हो गया, ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं। कल्टीवेटर जो है सॉइल जैसे कि बहुत हार्ड है, वहाँ पे यूज़ की जाती है। ये सब यहाँ से ट्रक में, ट्रैक्टर जो होती है, ट्रैक्टर जो होती है उसमें जो है इसको यहाँ से लगा करके कनेक्ट करके फिर जो है ये मैकेनिकली चलती है। ये सारी वहाँ कनेक्ट होने के बाद ये पीछे सॉइल में पीछे से कल्टीवेट करती हुई चली जाती है सॉइल में। और डिस्क हरो जो होती है, जो बहुत ही हार्ड सॉइल होती है, बहुत मतलब कि बहुत ही ड्राई सॉइल होती है, जो ईज़िली जो है नहीं मतलब कि खुदाई हो सकती उसकी, वहाँ पे जो है डिस्क हरो जो है यूज़ किया जाता है। ये कटिंग वाला है जो कट करता हुआ सॉइल को जाता है, ये प्लेन वाला है जो आमतौर पे सीधे सीधे चलता हुआ चला जाता है। बट दोनों का वर्क यही रहता है कि जो है सॉइल को महीन महीन जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में ट्रोवेल है, ट्रोवेल और ऐश है। ऐश को तो आप लोग जानते होंगे, इसको आ, क्या हिंदी भाषा में क्या इसको कहा जाता है, इसको कुल्हाड़ी कहा जाता है। कुल्हाड़ी जो बड़े बड़े ट्रंक होते हैं, ट्री होते हैं, पेरिनल ट्रीज होते हैं, जैसे कि सालों साल से लगे रहे लगे हुए हैं, बनियान ट्री हो गया या फिर हो गया मैंगो ट्री हो गया, तो जिनके तने वगैरह वो यूज़ नहीं होते, जिनके ड्राई अप होने लगते हैं या फिर उनमें किसी पर्पज़ से कटिंग करनी है तो होता है। और टोवल ट्रोवल जो हो गया, ये देख रहे हैं छोटा सा ही है और ये सॉइल पर रखा है तो इससे आप इजीली जान सकते हैं ये नर्सरी वगैरह में जो छोटी नर्सरी होती है वहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है। और सॉइल जो है सॉइल हो गया या फिर कंपोस्ट वगैरह हो गया, एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए one place to another place पे इसको कंपोस्ट हो गया, सॉइल हो गया, उसको उठा उठा के डालने के लिए ये यूज़ होता है। नेक्स्ट स्लाइड में देखिए खुरपी है, खुरपी ये थ्री साइज़ की है, ये बहुत ही पतली, जैसे नर्सरी में बहुत पत जो है फर्रो बनाए जाते हैं या फिर फर्रो कह लीजिए या फिर छोटी छोटी जो नालियाँ बनाई जाती हैं जहाँ से ओपन रहता है कि मेन फील्ड मेन जगह से पानी सप्लाई हो और हर वो छोटे छोटे नर्सरीज़ में जाएं। तो अगर वहाँ पे कोई चीज़ फंस रही है, पत्ती हो गई या फिर कुछ भी हो गया, या फिर नर्सरी में नर्सरी स्टेज पे प्लांट लगाए जाते हैं तो उन प्लांट के बीच में अगर जो है वीड ग्रो हो गए तो फिर वहाँ से वीड को डिगअप करने के लिए, निकालने के लिए ये जो है यूज़ किया जाता है, यूज़ किया जाता है ये खुरपी। और लिक होल जो है ये कट करने के काम आता है ट्रीज़ को, या जितने भी हार्डी ब्रांचेस होते हैं ट्री के, कुछ ब्रांच बहुत हार्ड होते हैं पेरिनियल ट्रीज़ के, तो उनको कट करने के लिए ये बिल हुक यूज़ किया जाता है। ये देख लिया आप लोग, ये ईज़िली ये नहीं देखे होंगे पर ये जो है खुरपी आप लोग ईज़िली देखे ही होंगे, प्रैक्टिकल क्लासेस वगैरह में यूज़ करके बताया जाता है इन सब का क्या यूज़ है। मोस्टली ये सब स्मॉल नर्सरीज़ या फिर पॉट के में जो है प्लांट लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। अब ये आ गया बडिंग नाइफ। स्टूडेंट, मैं लास्ट स्लाइड में, प्रीवियस कुछ स्लाइड में प्रोपगेशन के बारे में पढ़ा रही थी, जहाँ मैं ग्राफ्टिंग हो गया, बडिंग हो गया, लेयरिंग हो गया, इन सब के बारे में पढ़ा रही थी, कटिंग हो गया। तो ये देखिए बडिंग जो है करने के लिए स्पेशली बडिंग नाइफ आती है। ये बडिंग नाइफ जो है यहाँ से इस मतलब इस नाइफ से जो है कट करके बडिंग वाले पोर्शन पे कट लगाया जाता है, तब वहाँ पे बड इंसर्ट किया जाता है। एंड ग्राफ्टिंग नाइफ, ये ग्राफ्टिंग नाइफ होता है। ऐसा नहीं है स्टूडेंट कि जब बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे किया जा रहा है तो बडिंग जो है किसी भी नाइफ से कर दिया जाता है, ऐसा नहीं है। बडिंग करने के लिए उस प्रोपगेशन को जो है सक्सेसफुल करने के लिए एक प्रॉपर नाइफ बना हुआ है जिसका नाम ही बडिंग नाइफ है। और ग्राफ्टिंग प्रोपगेशन के लिए ग्राफ्टिंग नाइफ बनी होती है, तो उससे उस नाइफ का यूज़ करके ग्राफ्ट ग्राफ्टिंग की जाती है प्लांट में। नेक्स्ट जो है वो है बडिंग ग्राफ्टिंग नाइफ। पहले में तो बडिंग एंड ग्राफ्टिंग नाइफ जो है अलग अलग थी, अब एक नाइफ और ऐसी जो दोनों कंटेन करती है, बडिंग भी और ग्राफ्टिंग भी। इससे बडिंग की जाती है इस नाइफ से और इस नाइफ से ग्राफ्टिंग की जाती है। स्टूडेंट जो मतलब कि नर्सरी में जो लेबर नहीं कह सकते हैं, जो इंस्पेक्शन करते हैं नर्सरी में, उनके पास अक्सर ये जो है नाइफ़ मौजूद रहती है। अगर उन्हें ज़रूरत पड़ी कहीं तो वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी तो नर्सरी की जितनी ऑफिसेज होती हैं वहाँ पे ये सारे सिर्फ बडिंग एंड ग्राफ्टिंग नाइफ़ नहीं बल्कि ये सारे टूल्स जितने भी टूल्स हो गए, इक्विपमेंट हो गए, ये सब जो है नर्सरी में जो स्टोरेज वाला रूम होता है या ऑफिस वाला रूम होता है जहाँ पे tools and equipments रखे जाते हैं, वहाँ पे ये सारी ईज़िली अवेलेबल रहती है। नेक्स्ट जो है प्रूनिंग नाइफ। स्टूडेंट मैं आप लोगों को ट्रेनिंग प्रूनिंग के बारे में पढ़ा दूंगी। वहाँ पे जो प्रूनिंग की जाती है वो जो है जो भी प्लांट में प्रूनिंग की जाती है ये प्रूनिंग नाइफ से की जाती है। नेक्स्ट है सिकेटियर। सिकेटियर तो जितने भी मतलब कि जैसे मैं बोली ना कि जो है लेबर होते हैं जो नर्सरी के या फिर जो है नर्सरी के इंस्पेक्टर होते हैं, उन सब के पास जो है जो इंस्पेक्शन करते रहते हैं घूम घूम के कि कौन सा प्लांट डैमेज हो रहा है या फिर किसमें कितनी फ्रूटिंग हो रही है, तो उन सब के पास ये छोटी छोटी चीज़ें मौजूद ही रहती हैं और ऑफिस में तो मौजूद रहती हैं। सिकेटियर का क्या होता है, सिकेटियर का वर्क होता है जैसे कि जो पॉट प्लांट हो गया या छोटे प्लांट जो होते हैं जो हेज टाइप के या फिर श्रब टाइप के होते हैं, उन सबको जितने भी उनके मतलब कि प्लांट हो गए, उनके ब्रांचेस लीफ डैमेज हो गए, उनको कट करके अलग करने के लिए ये सिकेटियर यूज़ किया जाता है। आज के टाइम में स्टूडेंट सिकेटियर तो मोस्टली घरों में भी मौजूद रहता है, बिकॉज़ जैसे आप लोग जान जानते हैं प्रेजेंट टाइम में लोगों को नर्सरी का बहुत क्रेज़ है या टेरेस गार्डनिंग का बहुत क्रेज़ है, तो वहाँ भी पॉट में जैसे कि जो लीफ वगैरह हो गए, डैमेज हो गए, उनको भी कट करने के लिए ये सिकेटियर यूज़ किया जाता है। ये प्रूनिंग सॉ हो गया, ये थोड़ा सा आ, हिंदी में बोले तो आरी की तरह दिख रहा है, थोड़ा सा यहाँ देखिए रफ पोर्शन रहता है। ये भी जो है ट्रंक हो गया या हार्डी ब्रांचेस हो गया, उनको कट करने के काम आता है। नेक्स्ट स्लाइड में हैज सीयर है, इसको हिंदी भाषा में बोले तो इसको एक तरह से कैंची की तरह है, जो एक तो कैंची होती है जो घर में कपड़ों कपड़े वगैरह कट करने के लिए यूज़ की जाती है। ये जो है हेज वगैरह को कट करने के लिए, उनको मेंटेन रखने के लिए, उनको शेप एंड साइज़ देने के लिए ये वाला हेज सीयर यूज़ किया जाता है। ये स्पेशली जो है गार्डन वगैरह में जहाँ पे एक स्ट्रक्चर दिया जाता है हेज को बाउंड्री के रूप में या फिर अलग अलग शेप एंड साइज़ का, आप लोग कहीं गए होंगे तो देखे होंगे पार्क वगैरह में कुछ अलग अलग शेप के बने होते हैं, लाइक हो गया जैसे कि किसी एनिमल के शेप का हो गया या फिर आ, किसी किसी जो है किसी के नेम का शेप, कोई भी शेप अगर देना होता है, एनिमल का शेप देना होता है, तो फिर वहाँ पे हैच को मेंटेन कर रहे हैं, इरेगुलर ग्रो हो रहे हैं, तो उनको मेंटेन रखने के लिए इस हैच सीयर का यूज़ करके उनको मेंटेन किया जाता है। इसका काम होता है कटिंग करने का। ये सिकल, ये हिंदी भाषा में इसको हसिया बोला जाता है। ये जैसे कि लॉन हो गया बड़े-बड़े, या फिर क्रॉप वगैरह में भी फील्ड में चली जाइए, अनवांटेड जो है ग्रासेस वगैरह जो निकल आते हैं उनको इससे कट किया जाता है। बहुत सारे ऐसे क्रॉप होते हैं जो लम मतलब कि लाइक धान वान हो गया तो छोटे अमाउंट में जहाँ है, या फिर ग्रासेस वगैरह ही जो ग्रो किए जाते हैं स्पेशली काउ वगैरह को खिलाने के लिए, आप देखते होंगे छोटी लेबर जो होते हैं वो इसका यूज़ करके कट करते हैं ग्रासेस वगैरह। तो इसका भी काम जो होता है, वर्क जो होता है वो कटिंग का होता है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में स्प्रेयर है। स्प्रेयर क्या होता है, इस स्प्रेयर में हम लोग जो है लिक्विड सॉल्यूशन वगैरह रख के फिर इससे जो है स्प्रे करते हुए जाते हैं पूरे फील्ड में। जो लेबर होते हैं, जैसे कि कोई भी लाइक वीट की फील्ड हो गई, राइस की फील्ड हो गई, या फिर क्रॉप में ही फ्रूटिंग फ्रूट ट्रीज़ में ही जैसे मैंगो हो गया जहाँ पे हेक्टेयर पर हेक्टेयर में लगा हुआ है, तो वहाँ पे अगर जो है जो नर्सरी इंस्पेक्टर जो है वो अगर देख रहा है डिजीज़ वगैरह लग रही है या फिर इंसेक्ट पेस्ट अटैक कर रहे हैं, तो फिर उन उनको कंट्रोल करने के लिए जो केमिकल जो है इफ़ेक्टिव होता है वो जो है फिर इसमें मतलब लिक्विड रख के लेबर वगैरह ये जो होता है ये जो है मोस्टली बैग पे जो है इसको एक तरीके से बैग की तरह होता है, बैग पर लटका करके यहाँ से स्प्रे करते हुए लेबर जाते होंगे। आप लोग किसी वीडियो हो गया या फोटोग्राफ्स हो गया या फिर रियल में भी देखे होंगे। स्प्रेयर भी कई तरीके के होते हैं। ये सारे स्प्रेयर जो होते हैं, ये हो गया स्प्रेयर, ये वाला स्प्रेयर हो गया, ये सब बड़ी फील्ड्स वगैरह में यूज़ किया जाता है जहाँ पे नंबर ऑफ़ क्रॉप्स ग्रो होते हैं, जहाँ पे आप एक छोटे से स्प्रेयर से स्प्रे नहीं कर सकते, वहाँ पे ये ज़्यादा अमाउंट का जहाँ पे लिक्विड इंसेक्टिसाइड्स वगैरह स्प्रे करना रहता है वहाँ यूज़ किया जाता है। और ये जो छोटा वाला स्प्रेयर है, छोटे वाले स्प्रेयर जो है पॉट वगैरह में जैसे आप कोई प्लांट लगाएं वहाँ पे इंसेक्ट पेस्ट अटैक हो गया है तो वहाँ पे स्प्रे करने के लिए उन इंसेक्ट पेस्ट को जो है कंट्रोल करने के लिए इस स्प्रेयर का यूज़ किया जाता है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में है लॉन मोवर। लॉन मोवर आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि इस लॉन में जो है ये ग्रासेस इधर है, ये जब आगे चलता है तो इसमें जो है ग्रासेस वगैरह कट के कलेक्ट होते चले जाते हैं। उसको मेंटेन करने के लिए, उसको कट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ग्रास लॉन मोवर भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे स्प्रेयर डिफरेंट टाइप के होते हैं, वैसे भी वैसे ही लॉन मोवर भी डिफरेंट टाइप के होते हैं। इनका वर्क सिर्फ जो है ग्रासेस वगैरह को कट करना या लॉन को मेंटेन रखने का वर्क होता है।
ये मेरी आखिरी स्लाइड थी स्टूडेंट। और जैसे कि आप लोग मेरे वीडियोस में देखेंगे मैं कुछ प्रैक्टिकल जो है वीडियोस भी डालती हूँ, रहती हूँ, और मुझे भी पॉटिंग का बहुत शौक़ है, तो जितनी सारी चीज़ें ये इक्विपमेंट्स वगैरह मैं दिखाई हूँ, तो सब तो नहीं कहूँगी, लेकिन कुछ ना कुछ मेरे घर में भी मौजूद है और मैं उनका यूज़ करती हूँ। और जब मैं कॉलेज में जाती थी, मतलब प्रैक्टिकल क्लासेस वगैरह में ये सारी चीज़ें देखी भी हूँ, उनका यूज़ भी की हूँ। एंड आई होप आप लोग भी अगर जो है प्रैक्टिकल क्लासेस किए होंगे तो आप लोग भी इन सब का यूज़ किए होंगे। मेरा ये वीडियो बनाने का सिर्फ और सिर्फ यही पर्पस था कि जो है आप लोगों को जो है जब तक इक्विपमेंट्स एंड tools वगैरह नहीं समझ में आएगा तो आप लोग जो है बहुत सारी टॉपिक ऐसी होती है नहीं समझ पाएंगे। जैसे मैं कहीं कह दी आपसे कि सॉइल को डिग करने के लिए या फिर बहुत सारे लार्ज एरिया के फील्ड की प्रिपरेशन के लिए डिस्क हरो यूज़ किया जाता है, कल्टीवेटर यूज़ किया जाता है। तो अगर आपको समझ में ना आए, इस पर्पज़ से मैं ये जो है वीडियो लेकर आई थी आप लोगों के लिए, और आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। And stay tune with me for next theory video, and thank you for watching this video. Stay safe and stay home and always be positive. Thank you.